दोस्तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए कैसा बिजनस जिसकी बारे में सुनके ही ना लगता है कि इसमें बहुत सारे नंबर्स, बहुत सारे आंकडे इन सबसे दोचार होना पड़ेगा हाँ क्योंकि ये बिजनस है रियल एस्टेट का और रियल एस्टेट का बिजनस जो है जैसे हम किसी जमीन पर इन्वेस्ट करते हैं लगबग वैसा ही समझ लीजिए तो real estate की business से आप कैसे मुनाफ़ा कमा सकते हैं, कैसे आप इस business को शुरू कर सकते हैं, ये जानकारी होना बहुत जरूरी है क्योंकि real estate का business ऐसा है कि अगर आपको अच्छे से जानकारी नहीं हुई और आपने ऐसे ही business शुरू कर दिया तो आपके नुकसान के chances बहुत जादा है इसलिए thoroughly इस वीडियो को देखेगा, comment section में जरूर लिखेगा कि कोई question है आपके मन में, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आप किसी भी तरह के जहांसे में आए हम आपको बिल्कुल pure जानकारी देते हैं, तो आप comment section में लिखेगा अगर कोई आपकी query उसके जवाब जरूर देंग पुरी तरह से गलत है, real estate एक अच्छा business विकल्प है, यदि आप इस वेवसाय को शुरू करने की योचना पर विचार कर रहे हैं, तो बिल्कुल शुरू कर सकते हैं, जैसे कि हरक शेत्र में प्रतिस पर्दा है, वैसे ही यहाँ भी पहले से स्थापित दिगजों से आपको चुनौती मिलना आम बात है, लेकिन आपको प्रतिस पर्दा से भैवीत और डरने की ज़रूरत नहीं है, अगर इसके शुरूआत में ही ध्यान से योचना बना लेते हैं, तो आप इस प्रतियोगिता के महौल में भी सफलता पूर वक इसका कार आरंभ कर सकते हैं, जितनी अ आपको बहुत धहरे रखने के आवशकता होगी, तो चलिए देखते हैं कि हम किस प्रकार से रियल एस्टेट के विवसाय में उतर सकते हैं और इस दोरान किन-किन बातों का ध्यान रखना है, योचना अत्यादिक प्रतिस पर्दा क्षेत्र होने के कारण सबसे पहले आपको योजना बना के आगे बढ़ने पर आत्म विश्वास बना रहेगा, योजना बनाते समय लगू विवसाय विकास केंद्र के विशेशग्यों से सला ले सकते हैं, यह आपको रियल एस्टेट पर योजनाओं में शामिल करने का अच्छा तरकीब है, एवं निवेशकों और र अध्यान के इंद्रित करना चाहते हैं, यह समपत्यों के क्षेटर विशेशग्य बनना चाहते है, यदि आपका ग्रहक लक्षित है, तो सफलता का अफसर उतना ही बहतर होगा, साथे सुनिश्चित करें, आप ग्रहकों के भी सभी जरूरतों को पूरा कर रहे हैं, समपत्य के साथ साथ documentation और लोन के लिए भी मदद कर रहे हैं अचल संपत्ती का वेवसाय करने के लिए विचार करें आवासिय रिजॉर्ट और वाकेशन होम, आय संपत्ती, कॉंडो, वानिज्यक रूप से जोन की संपत्ती, संपत्ती प्रबंदन, किराय की संपत्ती साथी इस पर भी विचार करें क्या केवल खरीदारों के लिए ही काम करना चाहते हैं या जो घर भीजना चाहते हैं उनके लिए भी बाजार अनुसंदा, हर वेवसाई के लिए माकेट का आंकलन करना ज़रूरी होता है, ये रिसर्च ही बताती है जो आपका विचार है वेवसाई को लेकर वो कितना काम का है, कॉंसे स्थान्स की संपत्ती अच्छी रहेगी, वही इस से आपकी वरतमा स्थिती पर भी विचा का रिसर्च करें, इस रिसर्च से वास्तविक्ता का अनुभव होगा, रिसर्च में विशेशग्यों और अनुभवी से सलाह भी लेंगे, तो ये आपके लिए फायदे मन्द होगा, प्रतिसपर्दियों की पहचान करें, ऑनलाइन उपलब डेटा का उप्योग कर आंकलन कर सकते हैं जैसे कि आयू सीमा, जीवन शेली और व्यवहार पैटन जैसी प्रमुख विशेशता हैं, आपके लक्षित ग्राहकों को खंडों में विभाजित करने के लिए उप्योग के जाने वाले कुछ डेटा बिंदू हैं, ग्राहकों के साथ अच्छा संबंद बनाएं, व वैसे तो रियल एस्टेट कमपनी के लिए छोटी राशी प्रयाप्त होती है, पर केवल स्टार्टप लागत की गर्ना करने की गलती से बचें, इसकी बजाए कॉस्ट कैरी की गर्ना करें, इसमें ग्राहक से पहला पेमेंट लेने से अगले 5-6 महीने में लगने वाली लाग आफिस देख सकते हैं, अगर आफिस बजट के बाहर है, तो स्टोर फ्रंट के बिना काम करने का तरीका पता लगाएं, लेकिन आफिस रखना जादा भरोसे मन्द होगा ग्राहकों के लिए, एक मुनीम को रखें, ये पूरी तरह से अकाउंटेंट नहीं होता, पर डॉक्यम टेकनॉलिजी के बड़ते दौर में ग्राहक किसी काफी फता लगाने के लिए ऑनलाइन मदद देते हैं, तो आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपकी ऑनलाइन प्रेजन्स कैसी है, क्या आपकी वेबसाइट गूगल पर सर्च करने के 50 यूजर को दिखाई दे रही है जितनी जादा दुरिश्यता होगी, आपकी वेबसाइट की उतने जादा ग्राहक आपसे संपर्क करेंगे। वेबसाइट पर और सोचल मीडिया अकाउंट्स पर अपना पूरा विवरंस सही सही डाले। इसलिए जितना जल्दी हो संपर्क करें। उत्तर नहीं देने पर संपर्क करते रहें और संपत्ती लेंदेन के लिए उत्तर तयार रखें। तांकि ग्राहक के प्रश्टों का समाधान कर सकें। सकरात्मक रहें, चिंता बिल्कुल ना करें। जितने जादा नम रहो इसलिए मात्रा की बजाएं गुणवत्ता पर ध्यान दे।